लो गाईज नमस्कार आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में आज हम दूसरा चैप्टर लेके आ गए हैं कंपोनेंट्स आप कंप्यूटर जो पिछले वीडियो में आपको बताया गया था कि नेक्स वीडियो आपके लिए लाया जाएगा कंपोनेंट्स आप कंप्यूटर वह आपका आगया है आप लोग लास्ट तक हमारे वीडियो में बने रहें वीडियो को इसकिप न करें और कंटीन्यू लगातार देखते रहें जिससे आपको पूरे कंपोनेंट्स के बारे में आपको पता चल जाएगा अगर आप इस चैप् हिंदी में हम लोग पार्ट्स बोलेंगे कि आपके कंप्यूट्र के कितने पार्ड्स होते हैं टोटर ह助ने हैं पहले हम लग यहां पे लिखे हुए हैं बोट पर हमारे स्क्र Правिरी लेक हुए है इसको हम लोग एक हे करकर डिटेल्स में पढ़ेंगे यहां तक आपको पूरा यहां पर कुछ डिटेल में बताया जाएगा जैसे आपका पहला है वीडियू कीबोर्ड एंड माउस है शेकन हमारे पास है सीप्यू और कंप्यूटर मीमोरी थर्ड फोर्थ आपका हार्डवेर एंड शॉप्ट वियर है और लास्ट आपका है अधर इंपूट एंड पूट यहनि पहले भी कुछ इंपूट के बारें बताया गया था लेकिन यहां पर कुछ हमारे और भी इंपूट डिवाइस उन सब को हम लोग डिटेल में लिख करके और समझेंगे उनको हम जितने भी आपर पार्ट लिखे हुए हैं उस सारे पार्ट को दिखाएंगे और पैक्ट के लिए नहीं है कि आप लिखने की बहुत ज़़्यादा और शक्ता नहीं है और सब को हमारा जो दिखा देते हैं तो सबसे पहला हमारा जो इसका नाम है VDU, VDU का पुरा नाम होता है यहाँ पे Visual Display Unit, यह आपका Computer ही है, Computer का मलब यहाँ पे आपका जो LED LCD जो भी है आपके पास उपलब्ध है उसको हम Computer ही कहते हैं Computer अभी आपको दिखा भी देता हूँ यह, जैसे आपके पास Board पे हमने चोटा सा बना दिया यहाँ पे और इसको हम VDU Visual Display Unit कहते हैं, ठीक है? इसको हम Output Device भी कहते हैं क्योंकि इसका काम क्या है? Monitor पे, Monitor का काम है कि आपको Output दिखाना आप जो भी लिखते हो, जो भी आप Keyboard के थो लिखते हैं, आपके CPU के थो CPU में वो आपको Computer की स्क्रीन पे दिखाने काम करता है, नहीं हो, क्या है? Display है, उसको हम Output Device भी कहते हैं, और उसको हम Video भी कहेंगे, और उसको Computer भी कहते हैं, और भी कई parts आते हैं, LCD, LED, TFT इन सब को हम आगे आपको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन आप यह समल लेजे कि वीडियो क्या है, वीडियो एक प्रकार का Output Device है, Visual Display Unit और आपको हम Video दिखाते भी है, Monitor, उसको Monitor भी बोलते हैं, Computer, यहनि Computer के नाम से भी कहा जाता है, और एक और नया नाम आपका है, Visual Display Unit, इसको हम क्या कहेंगे, Output Device बोलते हैं, ठीक है उसके बाद Keyboard है, Keyboard क्या होते है, Keyboard एक Input Device है, Keyboard में बहुत सारे बटन आपके पास होते हैं, Near About 104 Keys हैं, इन सारे Keys को अलग अलग आपको बताया जाएगा एकदम Practically बताया जाएगा, आपको Keyboard के कौन-कौन से Function बटन होते हैं, कौन से Numeric Keys होते हैं यह इन सब को आपको एकदम डिटेल में बतायेंगे, ठीक है, यहनि Keyboard क्या है, एक परकार का Input Device है उसके बाद आपके पास यहाँ पे, क्या है माउस माउस भी एक Input Device है माउस का काम क्या होता है वो प्रोसेस को आगे बढ़ानी के लिए, इन करना Input का का काम करता है, ओके Cancel या जो भी काम उससे आपके ओवल, ओके काम या Cancel और Close का काम कर सकती हो, यहनि माउस में टोटल थिरी बटन्स होते हैं टोटल थिरी कीज होते हैं लेफ्ट की, राइट की और स्क्रॉल बटन्स होते हैं आपको दिखाते हैं कि पार्ट के वारे में जैसे अभी वीडियो आपको बताया गया वीडियो के पार्ट को दिखा रहा हूं तो यह दिखे यह आपका क्या है, यह वीडियू है वीडियू, वीज्वाल डिस्प्ले यूनिट कहते हैं यह आपका LCD है और यह हमारा एक ओटपुट डिवाइस है, इस पे क्या होता है कि हमारे मैसेच को दिखाता है, अगर यह ना हो तो हम कहां पे देखेंगे, यह आपका मॉनिटर है, मॉनिटर को हमने बताया कि वीडियू और यह आपका ओटपुट डिवाइस है, वीडियू का पुरा नाम होता है, विज्वाल डिस्प्ले यूनिट अगर इसकी साइज मेजर करना है तो हमेशा हम लोग डाइगोनल मेजर करते हैं ऐसे, यहां पे तिर्षे यहां आपके पास, यहां पे देखिए, यह कीबोर्ड है कीबोर्ड बहुत सारे कीज है, यहां पे फंसन कीज होते हैं F1 से F12 कीज, फिर आपका नुमेरिक कीज, यहां आपका अलफ़बेट कीज है इसे, बहुत सारे कीज है, नियर अबाउट 100, फोर कीज होते हैं ठीक है, यह किस परकार की मशीन है, इनपुट मशीन है, यहीं इनपुट डिवाइस कहते हैं उसके बाद आपके पास, माउस, माउस भी हमारे पास 3 कीज होते हैं आपका यह राइट है, यह लेफ्ट है, यह स्क्रॉल बटन है, यह से स्क्रॉलिंग बटन बोलते हैं और इसका काम, ओके कैंसिल और फिनिस करने के काम करता है, माउस, ठीक, अब उसके बाद CPU, अगला कंपोनेंट्स आपके पास है CPU क्या है, Central Processing Unit, आपको इसके पहले भी बताया गया था, CPU के बारे में आज भी बता रहे है, Central Processing Unit यह एक प्रकार का हमारे कंप्यूटर का ब्रेन है, और सबसे पहले हम CPU को ही आन करते हैं, उसके बाद तब आपका सारा काम आगे बढ़ता है इसके पहले आपको CPU के बारे मताया है, और बहुत ज़्यादा हम बढ़ा रही कर रहे हैं, बस थोड़ा बहुत आपको परिशर दे दिया गया, और दिखाया भी है, दुबारा आपको फिसे हम एक बार और दिखा देता हूं CPU का, तो यह आप देखी रहे हैं, यह यह आपका देता है ठीक है तो आगे आप अब आते हैं computer memory computer memory क्या होते हैं memory को हिंदी में कहते हो याद गार कहते हो याद दास बोलते हैं जैसे हम लोग अपने mobile में memory card लगाते हैं हमारे example के लिए हमारी books क्या है memory हमारी newspaper memory हमारे कोई भी notes book भी memory है इन सब को हम memory कहते हैं मेरे computer में RAM लगते हैं ROM लगते हैं यह दोनों आपके memory हैं memory भी दो प्रकार की होती है एक primary memory एक आपका secondary memory primary memory हमारे RAM और ROM होते हैं secondary memory हमारे जिसे कहते हो hard disk floppy disk SSD कहते हैं ऐसे optical disk है DVD CD तमाम ऐसे हमारे पास secondary storage जिसे बोल सकते हो और primary में आपको RAM रोम बताया गया secondary में यह तो ऐसे आपके पास जो memory होती है ऐसे हम लोग भी रखते हैं memory आप अपने copy अपने notebook कुछ अपने brain में भी रखा जाता है memory memory बहुत ज्यादा आप नहीं रख सकते हो लेकिन यह हाली में जो एकाद दू महीने आपके आस nearest month या बहुत ज्यादा वन यह बहुत ज्यादा आप रिकार्ड नहीं रखते हो लेकिन आज़े वह backup रखता है इसको हम क्या कहते हैं memory memory card बोलते हैं memory storage area बोलते हैं ठीक है तो आपको पता चल गया memory क्या है तो आपको memory के बारे में बताया गया यह भी आपको confirm हो गया अब हम आगला बताते हैं आपको hardware यह दोनों का आपको disturbance में लिया आपका software disturb हो गया तो आप समझे कि आप कोई काम को लाइक नहीं है चाहाँ जितने एदम बहुत सुंदर भी सुंदरी भी हो जाया तो कोई मतलब नहीं है यह आपका brain done होना चाहिए यह अगर software okay है hardware अपने आप accept कर लेता है अगर आपका software disturb है तो hardware कामी नहीं करेगा आपको पते नहीं चलेगा क्या करना क्या खाना कहां लेटना कहां बैठना क्या पढ़ना किससे बात करना यह सारे चीज़ें हमारे software पे डिपेंड करते हैं software अगर अच्छा है तो hardware थोड़ा बोड़ यह तो काम चल जाता है ठीक है तो hardware आपको जैसे keyboard mouse आपको दिखाया गया था यह भी मेरा hardware है ऐसे आपका monitor hardware आपके पास CPU hardware आपका printer hardware आप बहुत सारे कह सकते हैं और शेकर्ण हमारे पास होता application software आप लीकेशन के software इन दोनों के सहयोग से आप किसी भी टास्क को complete करते हो किसी भी कारी को system software का काम क्या होता है यह हमारे computer को आन करता है नहीं display करके दे देता है उसके बाद आपको जिस प्रकार का काम करना होगा उससे सम्मंधित आपके computer में application software होना चाहिए जैसे अगर आपको Photoshop पे काम करना है तो Photoshop का software होना चाहिए coral पे आपको designing करना है bedding card invitation card ऐसे कुछ भी तो आपके पास coral का software होना चाहिए यदि आपको कुछ लिखना है application या कुछ notes तयार करना या आपके किसी शायले slip तयार करना तो मेरे पास MS office या जो नया भी हाली मया है काइल को लिब्रे office कहते हैं लिब्रे office में भी काइल्क और राइटर इंप्रेस बेस इन चारों का package है ऐसे इसके पहले आपके MS office भी आज भी यूज हो रहा है लोग भी यूज करते हैं यह सब क्या हमारे application गेम भी अगर प्ले करना तो गेम कभी software होगा तभी आप चला software को ऐसे नहीं define करोगे software को तो हम directory छू तो नहीं सकते हैं लेकिन किसी instrument के थ्रो किसी device के थ्रो उसको हम control करते हैं लिखते हैं शेप करते हैं यहीं software पर काम कर सकते हो तो software की अगर definition बताना हो तो कह सकते हो set of instructions, data and programs are called software तो यह दोरों आपका clear हो गया होगा यद आपको कोई doubt होगा समझ में तो आप comment में जरूर लिख करके message करें हम लोग उसमें दुवारा आपको answer दे सकते हैं नहीं समझा सकते हैं तो अगला आप हम last हमारे पास components है input and output devices इसके वारे भी हम आपको बताते हैं वैसे अभी हमें थोड़ी दिन में आपको परशे कराय था input device और output device के बारे में हां और आप लोग ध्यान लखे comment में जरूर लिखिए कि मुझे समझ में आ रहा कि नहीं आ तो भी लिखिए कि समझ में नहीं आया आपको दुबारा रिवाइस करके फिर से बताया जाएगा यद आ रहा है तो उसको आप पताए कि हां मुझे एकदम complete समझ में आ रहा है अगर आपको समझ में आ रहा है तो लाइक जरूर करें और जो है सब्सक्राइब अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दें कि कि सब्सक्राइब करने में कुई आपका को ना जादा खर्चा कुछ भी नहीं लगता free of cash आपको डेबलब करता है और आपको एक जो है आगे एक राह दिखाता है जिसे आप कुछ अर्निंग कर सकते हो और अपने आपको आगे बढ़ाया जा सकता है सिच्छा कि जरी ठीक है तो सिच्छा वो सेरनी का दूध है जिसे पी करके आप दहार सकते हो ठीक है लोगों की बीच में अ आपका क्या है एक सेरनी का वो दूध है जो आप एक बार अगर आपने सही से पी लिया तो आप लोगों की बीच में खड़े हो कि अदम दहार दोगे तो लोग आपका मान सम्मान और में भी आप आर्निंग भी कर सकते हैं तो इसके लिए आप बहुत जदा नहीं बताएंग कर सकते हो आपको स्जाथ पे जो समझ समूझ में नहीं आता है तो आप लोग यह पोते हैं नहीं जानते हैं नहीं जानते है तो और अच्छा है आपको एक के करके हम सारे डिवाइस के नाम बताते हैं जैसे हमारे पास कीबोर्ड अभी आपने कीबोर्ड देखा ही है और माउस भी हमने आपको दिखाया था कीबोर्ड है आपका दूसरा आपके पास माउस होते हैं और तीसरा हमारे पास है जॉयस्टिक जिससे हम गेम प बंगाना सुनने में पढहाई करने में प्रियोब करते माइक्रोफोन की एलावा हमारे पास बैट कैम भी है जिसे हम लोग फोटो जोगरा लेते बहुत हो लेते कि फिर हमारे पास ड्रोन कैमरा है यह भी Links इंपूरडइस होते हैं लाइट पैन यह आपका शोचच प्रेश्क्राण यह नम होगया डिजीटल हो गया है यह ऐसे ऐसे हमारे पास बहुत सारी इन पॉद पीच में से पक्रेश्क बार को झाली भी इन पूद यह से किसी मॉल हो गयरे में कभी आप सब्क Springs कि उङे तो वहाँ पे आपके जब भी कोई receiving करता है payment तो receiving करने से पहले आपका bill तैयर के जाता है वो आपके कपड़े पे BCR code बना होता है वो बार कोड बार कोड रीडर पढ़ता है और पढ़ने के बाद आपको बताया जाता है कि आपका payment कितना हुआ तो इसे हम क्या कहते हैं input device बोल यहाँ था वीडियो के बारे में तो यहाँ पर आपका वीडियो हो गया जिसे आप मॉनीटर बोलते हो मॉनीटर हमारा क्या output device है प्लाटर भी आउट्पूट डिवाईस है प्लाटर प्लाटर मलब जिसे हम एडूटाइजमेंट सामगरी आप लेते हो जैसे पोस्टर बैनर इन्वाइटेशन तमाम प्रकार की जो हम लोग प्रचार प्रसार करते हैं हमारा प्लाटर निकालता है प्रोजेक्टर का क्या है जैसे आप मूवी ओगरा देखते हैं या बड़े परदे पर कभी पढ़ाई करना हुआ या आप सेमिनार ओगर अटेंड किये होंग या सेमिन ग्रेंटर का काम है से静ले को हार्ड़ कापी में निकलना सब्सक्राइब में हमारे सेमिसे धया इ मैं हार्ड़ कापी में कैसे ले में वह प्रिंटर के फ्रोस को मैं ले लेते हैं इसको हम प्रिंटर पूलते हैं एक आपकोश्रण необходing के बारे में बताया कि इंपूट और डिवाइस के absorption आते हैं कोई भी एक्जाम होता यहां तक की competitive एक्जामों में भी आते हैं जैसे RO, RO, यू, P, P, ला प्रकार के ऐसे हमारे हैं इस हम परकार के आपको दिवाइस हमारे यह एक्जाम होते रहते हैं तो एक number आपको मिलने की chances बढ़ जाते हैं यह hundred percent इसमें कोई doubt नहीं है आपको एक number मिलेगा अगर आप कोई बड़ा exam जीसे ओ लेबल हो गरा देते हो तो इसमें आपको near about 10 से 15 number के question आपको मिलेंगे और आपको हमने सारे components parts के बारे में बताया गया यदा आपको इसमें से कोई doubt होगा कि कुछ आपको अगर जानकारी जादा हो या नहीं है तो आप मुझसे share कर सकते हैं अपनी information आप comment की जेए आप बताईएगा और मेरे वीडियो में यद आप नए है एक बार हम फिसे आप से कह रहे हैं कि channel को जरू आप मेरे लिए केवल बहुत तेजी से आप subscribe किजिए और like share comment तीन चीज आपको करना है और आपको हम free में दे रहे हैं अगर आपको इतनी बड़ी चीज को फिरिम दे रहा है तो वैसे बिना कहें आपका बनता है दबा के like किजिए comment किजिए और अपने ग्रूपों में share भी क और तो इसी यहीं पर हम आप समाप्त कर रहा हूं और जय हिन जय भारत नमस्कार